अस्सलामुअलैकुम guys, welcome back to my channel drkainatjatoi. I hope you all are well and doing this. So आज का जो लेक्चर है वो बेसिकली Clavicle से रिलेटेड है। स्नेल क्लिनिकल एनाटॉमी से आप किस तरीके से Clavicle जो है वो बेसिकली कर सकते हो, और आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी कि आप टिप्स पे किस तरीके से Clavicle को कर सकते हो और कौन-कौन से मेन पॉइंट हैं जो आपको Clavicle से रिलेटेड याद होने चाहिए। ठीक है, सो हमारे पास, अ, अच्छा, अ, आज जो भी मैं डिस्क्राइब करूंगी Clavicle को स्नेल क्लिनिकल एनाटॉमी में बहुत छोटा डिस्क्राइब किया गया है। ठीक है, और मैं आपको सिर्फ मेन मेन में पॉइंट्स बताऊंगी इस वीडियो में, क्योंकि Clavicle से रिलेटेड, अ, जो है वीडियोस अपलोडेड हो चुकी है मेरे चैनल पे। ठीक है, वो सारे उन वीडियोस के लिंक जो है वो मैं इसी के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी ताकि आप लोग वो वहां से जो है वो कवर कर सकें। ठीक है, इसकी अब जो होगा आप खुद ही देखिएगा कि Clavicle को कितना, आ, बस जस्ट इन्फॉर्मेशन के तौर पर आपको Clavicle में बताई गई है और बहुत ही छोटे पॉइंट्स को बताए गए हैं। मेन मेन पॉइंट्स एटलीस्ट ये पॉइंट्स आप लोगों को आने चाहिए। ठीक है, आज हम बात करेंगे सो, इन सब मेन पॉइंट्स की हम लोग बात करेंगे, तो इसलिए पूरी वीडियो देखिएगा क्योंकि लास्ट में ये सारे मेन पॉइंट्स जो एग्जाम में आते हैं मैं वो डिस्कस करूंगी आपसे कि क्लिनिकल में कौन-कौन से आपसे पॉइंट्स हैं जो आपसे, आ, आपके वाइवा में या फिर एग्जाम में पूछे जाएंगे रिलेटेड टू Clavicle. Clavicle की बात करते हैं। The clavicle is a long cylindrical bone that lies horizontally across the root of the neck just beneath the skin. Long bone है, सिलेंड्रिकल Bone है जो कि हॉरिजॉन्टली लाई करती है across the, uh, root of the neck से लेके और जस्ट बीनीथ the skin होती है। It articulates with the sternum and first costal cartilage medially and with the acromion process of scapula. So ये आर्टिकुलेट किससे करती है? इस, देखो स्टर्नम के साथ उसका जो, uh, मीडियल एंड होता है वो स्टर्नम के साथ लगता है और जो हमारे पास लेटरल एंड होता है वो हमारे पास कहाँ से लगता है? स्कैपुला के साथ। और इसके अलावा स्टर्नम के साथ साथ ये फर्स्ट कॉस्टल कार्टिलेजेस के साथ भी मीडियली अटैच्ड होती है। ठीक है, ये आपको 9.5 में फिगर में दिखाया गया है। सो ये देखो ये किस तरीके से हमारे पास जो है वो, अ, ये ज्वाइन हुई हुई है। ठीक है, ये हमारे पास Clavicle है, ये स्टर्नम का जो हमारे पास, अ, स्टर्नम के साथ इसकी एंगल है और यहाँ से ये एक्रोमियल प्रोसेस ऑफ स्कैपुला के साथ है। ठीक है, सो ये सारी अटैचमेंट जब आप लोग वीडियोस देखोगे रिलेटेड Clavicle उसके अंदर ये सारी डिटेल्स है मैंने वहां पे डिस्क्राइब कर दी, तो बार बार मैं यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं करूंगी, इन वीडियोस को जाके आप लोग देखें। ठीक है, उसके बाद क्या बताया गया है? The clavicle act as a shunt that hold the arm away from the trunk. So ये एक क्या करता है कि एक, अ, इस तरीके से, अ, कंप्रेशन देता है कि ये हो-, अ, आर्म को अवे करता है फ्रॉम the trunk से। वो मीन्स कि सिंपली ये आर्म को सपोर्ट प्रोवाइड करता है ताकि आर्म इजीली स्विंग कर सके। It also transmit forces from the upper limb to the axial skeleton and provide the attachment for the muscles. और ये ट्रांसमिट करता है वेट को, मीन्स के अपर लिम्ब के वेट को थ्रू, अ, एक्सियल स्केलेटन मीन्स के स्टर्नम की तरफ सिंपल। और इस, इस तरीके से ये बहुत सारे मसल्स को अटैचमेंट भी प्रोवाइड करता है। The medial two third of clavicle is convex forward. Medial two third जो होता है उसका वो हमारे पास क्या होता है? कॉन्वेक्स फॉरवर्ड होता है। सो ये मीडियल टू थर्ड है वो कॉन्वेक्स फॉरवर्ड है and medial, uh, and इस lateral third is concave forward और इसका जो लेटरल वन थर्ड है वो हमारे पास क्या है, कॉनकेव फॉरवर्ड है। मीडियल टू थर्ड कॉन्वेक्स है और लेटरल वन थर्ड जो है हमारे पास इसका जो है वो कॉनकेव फॉरवर्ड है। The important muscles and ligaments attached to the clavicle are shown in figure और जो इंपॉर्टेंट मसल्स हैं वो यहाँ पे अटैच हुए हैं। सो इतनी सी बात इसने Clavicle से रिलेटेड की है यहाँ पे। अब आप खुद देखें कि स्नेल क्लिनिकल एनाटॉमी में आपको कितनी सी बातें की गई हैं। सो इसके लिए आप लोगों को लाजमी है कि मैंने जो बुक आपको रिकमेंड की है क्लिनिकल एनाटॉमी से रिलेटेड में स्नेल के साथ साथ जो बुक आपको जो है मैंने आप लोगों को अपर लिम्ब के लिए कही है बीडी का वॉल्यूम नंबर वन, जिससे जिसके लेक्चर्स मैंने Clavicle से रिलेटेड पूरे लेक्चर जो है वहां पे डिस्क्राइब कर दिए हैं। वो सारे लेक्चर्स देखें Clavicle से रिलेटेड और उसमें से आपने ये सारे पॉइंट जो है आप लोगों को याद होने चाहिए। अब कौन कौन से पॉइंट्स हैं वो देखो, स्नेल में सिर्फ उन्होंने मेन मेन बात बता दी, आपको बता दिया कि इस इसका मतलब यहां से इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको पता होना चाहिए कि Clavicle में कौन कौन सी अटैचमेंट होती है, ठीक है, एक स्टर्नम के साथ, एक एक्रोमियल प्रोसेस ऑफ स्कैपुला के साथ, ये आपको अटैचमेंट पता होनी चाहिए। देन आपको क्या पता होना चाहिए, देखो यहाँ पे Clavicle के बारे में कुछ भी नहीं है, आपको क्या पता होना चाहिए, बस वो लेटरल वन थर्ड जो इसका वो कॉनकेव होता है और मीडियल टू थर्ड इसका कॉन्वेक्स फॉरवर्ड होता है। मसल्स के अटैचमेंट उन्होंने कहा कि आपको यहाँ पे दे दिया, आप इसको अब देखो यहाँ पे देखिए तो आप मसल्स के अटैचमेंट याद कर सकते हो, बट मीडियल टू थर्ड के कौन से बॉर्डर हैं, जो है कौन सी सरफेसेस हैं, वो सारी चीजें आप लोगों को करनी पड़ेंगी जो मैंने लेक्चर्स आप लोगों को प्रोवाइड किए हैं। उसके अलावा स्नेल के साथ साथ मैं आप लोगों को प्रेफर कर रही हूँ कि आप बीडी चौरासिया के वॉल्यूम नंबर वन अपर लिम्ब के लिए लें, ठीक है। सो ये वो बेस्ट बुक है। तो इसकी Clavicle जो है वो सारी मीन्स के इसमें जो Clavicle दी गई है यहाँ पे देखो, ये सारी चीजें देखो मैंने आपको अपलोड कर दी हैं वीडियोस ना, टोटल Clavicle से रिलेटेड इसमें हर एक चीज को अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है। सो वो वीडियोस मैंने अपलोड कर दी हैं, वो आप लोग लाजमी जाके देखें ताकि आप लोगों के लिए Clavicle जो है वो इजी हो सके। सो अब जो पॉइंट्स आप लोगों को याद करने हैं सिंपली वो आपको यही याद करने हैं। इंट्रोडक्शन के पॉइंट मैंने आपको वहां पे बता दिए वीडियो में, ठीक है। उसके बाद साइड डिटर्मिनेशन आपको आनी चाहिए, साइड डिटर्मिनेशन के कुछ ही पॉइंट्स है वो आप लोगों को वीडियो में पता चल जाएंगे। फीचर्स में आपको पता हो कि Clavicle की शाफ्ट होती है और दो एंड होती है। शाफ्ट के हमारे पास दो बॉर्डर्स होते हैं, उसके लेटरल वन थर्ड के दो बॉर्डर्स हैं, एंटीरियर पोस्टीरियर, और दो सरफेसेस हैं सुपीरियर इंफीरियर। इस तरीके से medial two third of the shaft के चार सरफेसेस हैं, एंटीरियर पोस्टीरियर सुपीरियर इंफीरियर। इनके ऊपर अलग अटैचमेंट्स हैं, इनके ऊपर अलग अटैचमेंट्स हैं। एंड में हमें लेटरल एंड और मीडियल एंड का पता हो। मीडियल एंड हमारे पास स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट बनाता है और लेटरल एंड एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट बनाता है। मसल्स की अटैचमेंट आपको यहाँ से इस तरीके से आप लोग याद कर लें, आप लोग को ये इजी रहेगा। देखो मीडियल एंड पे हमारे पास क्या होता है, मीडियल एंड पे जो मसल्स हैं हमारे पास वो कौन कौन से हैं। मीडियल एंड में आपको पता है कि हमें दो बॉर्डर्स होते हैं और दो सरफेसेस होती हैं, ठीक है। तो एंटीरियर सरफेस पे हमारे पास पेक्टोरलिस मेजर मसल की ओरिजिन हो रही है, सुपीरियर सरफेस पे स्टर्नोक्लीडोमेस्टॉइड मसल की ओरिजिन हो रही है, ठीक है।
और जो हमारे पास पोस्टीरियर सरफेस है उस पर स्टर्नोहायाइड मसल्स की ओरिजिन हो रही है। सो, ये मैंने इस तरीके से बताया कि मीडियल एंड पे हमारे पास कौन से मसल है जिनकी ओरिजिन हो रही है। उसके अलावा इंफीरियर सरफेस बची उस पर हमारे पास सब क्लेवियस मसल की इंसर्शन हो रही है। सो मीडियल एंड पे तीन मसल्स की ओरिजिन हो रही है और एक मसल की इंसर्शन हो रही है। ये जब आप वीडियो देखेंगे Clavicle से रिलेटेड जो मैंने अपलोड कर दिया ऑलरेडी, सो उनमें आपको पता चल जाएगा मैं किस किस बात की बात, किस किस चीज की बात कर रही हूँ कि कौन से मीडियल एंड के पोस्टीरियर और सुपीरियर इंफीरियर ये बॉर्डर्स हैं और सरफेसेस किस तरीके से। लिगामेंट यहाँ पे इसकी इंफीरियर सरफेस पे लिगामेंट होता है कॉस्टोक्लेविकुलर लिगामेंट। मीडियल एंड पे एक इंप्रेशन होती है तो वहां पे हमारे पास ये लिगामेंट लगता है कॉस्टोक्लेविकुलर लिगामेंट, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं लेटरल एंड पे। लेटरल एंड पे हम लोगों ने आपको बताया था कि इसके दो बॉर्डर्स होते हैं और दो सरफेसेस होते हैं। तो एंटीरियर पोस्टीरियर बॉर्डर पे हमारे पास एंटीरियर बॉर्डर पे डेल्टॉइड मसल की ओरिजिन हो रही है और पोस्टीरियर बॉर्डर पे इंसर्शन हो रही है ट्रेपेजियस मसल की। लिगामेंट कौन सा लगता है? कोरेको क्लेविकुलर लिगामेंट लगता है इंफीरियर सरफेस के ऊपर। इंफीरियर सरफेस के ऊपर एक ट्यूबरकल और रिज पड़ा था तो वहां पे हमारे पास कोरेको क्लेविकुलर लिगामेंट्स लगेगा आके और इसकी सुपीरियर सरफेस पे कोई अटैचमेंट नहीं होती। सो, ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। Clavicle से रिलेटेड हमारी वीडियो जो है अपलोडेड हो चुकी है, आप वहां पे जाके देखो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि किस तरीके से Clavicle जो है वो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। I hope अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि मैं क्यों आप लोगों को बार बार कह रही हूँ कि स्नेल के साथ आप लोग जो है वो अपर लिम्ब के लिए वॉल्यूम नंबर वन जरूर पढ़ें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। I hope आप, आप लोगों को समझ आ गया होगा। सो इस तरीके से मेरी वीडियोस को लाइक करें, मेरे चैनल को जो है वो आप लोग सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर भी करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और वीडियोस अपलोड करती रहूं। और इसके अलावा कोई भी कमेंट्स है तो आप मुझे बता सकते हैं, अगर कोई भी क्यूरी है तो मैं आपकी सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। ठीक है, अल्लाह हाफिज़ गाइस।